मैंने कभी ऐसी वीडियो बनाई नहीं, वेकिन चैलेंजिस मेरे को पसंद है मैं भी चलता है वेरवल के हंट पे खेर अपन वेरवल बाइन के ट्रेलर से शुरू करेंगे बिना टाइम वेस्ट की वेरवल बाइन को ट्रेलर देखने के बाद एक ऐसी चीज ऐसी फील होती है कि मुवी सिर्व वेरवल्फ को ही सेट अप नहीं कर रही है आइमीन यार अपने वेरवल्फ और मैं तिंग तो अपन को इसमें देखने को मिली गए लिकिन इसके अलावा थोड़ा सा कर ध्यान दोगे तो इसमें तुमें उकुल्टिस्ट, वेंपायर, जॉम्बी, अधर मॉंस्टर, सडिस्टिक और रिचुलिस्टिक किलर्स भी देखने को मिल जाएंगे अधर मेंज कि ये पिक्चर अपनें M.C.U. के पूरे मॉंस्टर उनिवर्स को सेट अप करने के जुगार में लगी हुई है सोसकते हो कि मतलब भाई, युनिवर्सल स्टूडियो से अभी उनका मॉंस्टर उनिवर्स नहीं बना और M.C.U. मॉंस्टर उनिवर्स बनाने चलना है और I mean, as a lame way में अपनको देखने को तो मिल गया जिसमें अपनको बहुत सारे कुछ क्रीपी स्टब भी देखने को मिल जाएंगे जिससे अगर M.C.U. चाहे तो अपनी आवकाद को जस्टिफाय कर सकता है कि अपन सब क्या कर सकते हैं मगर फिर भी मेरको ऐसा कुछ खास उम्मीद क्यों नहीं है क्योंकि horror movies का एक्ठो रूल होता है कि सब को मरना पड़ेगा तो जितने भी तुमें धेर सारी कास देखने को मिल रही है कि भाई, vampire और monster hunters जो इसमें आई हुए है उन सब को majority of beings को मनना पड़ेगा इस लड़की को छोड़ कर क्योंकि भाई, final girl वाला trope भी तो होता है कहानी में और अगर कोई कसर जो बच जाएगी, उसे टीवी वाला पूरा कर देंगे जो कि भाई, हमें यह obvious easter egg तो देखने को मिली गया है अगर फिर भी यार, Werewolf by Night, एक शक्स की बिना बहुत ही अधूरा है जो है, Moon Knight, Mark Spector, जब तक Werewolf को पेले गया नहीं, तब तक मेरे कलेजी की आग को ठंड़क मिलेगी ने, thank God, दोनों का logo बहुत ही similar दिख रहा है कि भाई, उसमें actual horror stoppen को देखने को नहीं मिलते लेकिन वो जो इंसान का चिलाना, चीखना, चटपटाना, वो सारी चीज़े सुनाई देती है तो probably वो हो सकता है, मगर फिर भी, वो थोड़ा सा body horror weapon ने इसमें tease मिला हुआ है उसे देख कर कुछ उम्मीद तो करी सकते है इसके बाद, गुरू लोग अपने सबसे mature content की बात कर लेते है Secret Invasion और मेरे को बहुत ही जादा खुशी है, क्योंकि भाई, मैं यही Marvel से तो मांग रहा था और यह देख के काफी अच्छा लगा, कि MCU अपने tone को भूला नहीं है क्योंकि यह है MCU की असली tone, बाकी सब तो बाक्चोदी चलती रहती है तो गुरू इसके अलावा, MCU फैन्स बहुत ही पहले से इसकी story उरी सब sort out करके बैठ चुके थे जो कि भाई, government अंदर से खाली हो रही है और यह कहानी आगे चलिए कहीं न कहीं, Phase 6 की आखरी Avenger movie, Secret Wars पे जाके connect होगी अब भाई देखो, वो बात नहीं है कि भाई, इसका substance कैसा है बात यह है कि इसे कितनी seriousness और integrity की साथ handle किया जा रहा है जब वो स्क्रॉल्स का चिलाने वाला सीन आया था, मैं तो तभी बिग गया था क्योंकि वो जो humans और स्क्रॉल्स की बीच का internal conflict है, वो strong मंगता था और वो strong दिया उनोंने वहाँ पर उसके बाद भाई, सरकारे अंदर से खोकली होती जा रही है जो कि अगर इसे नई रोका गया, तो पता नहीं आगे चलकी है, कहां पर जाकी रुकेगा फूरी इमानों जाती कोई dominate कर सकते हैं और अब हाँ बाई जैसा इंसानों में होता है, कि बाई differentiation होता है, सब इंसान हरामी नहीं होते वैसा इन में भी होगा, लेकिन तुम भरोसा किस पर कर सकोगे इस शोस की हमें बहुती सारे answers चाहिए इस सीरीज से क्योंकि भाई, Far From Home में तो भाई, Fury साब बड़े मज़े में थे उसकी बाद ऐसा क्या character development हुआ कि जिन्दी की जंड़ वाले scene देखने को मिला Fury ये लड़ाई लड़ा ही क्यों चाहता है, वो क्यों दूसरों पहसान कर रहा है बाकि सूपर हेरोस की help उसने क्यों लिग, भाई, बहाँ पे में ऐसा कौन सा जोस चड़ गया है कि भाई, behind the curtains की जगहा, इसे सामने आकर सब कुछ handle करना पड़ रहा है मगर उससे भी बड़ी बात, जो Captain Marvel movie में, Skrulls के उपर बक्चोद होने का जो दाग लगा हुआ था ये picture एक हद तक काफी मिटा सकती हो से, क्योंकि ये picture हमें दिखाएगी कि भाई, actual में bad ass Skulls होते क्या है क्योंकि इनकी legacy इतनी बड़ी है कि आगे चलके armor wards और secret wards के साथ intergalactic battles में ही जाके रुकेगी क्योंकि इसमें वो Civil War ओली vibe है, मगर Civil War की तरह clear sides नहीं है कि भाई Captain America vs Iron Man वाली team और Marvel यही बात तो पूछ रहा है कि तुम किस पे भरोसा करोगे और मैं भी तुम से यही पूछना चाता हूँ कि तुम किस पे भरोसा कर रहे हो कौन असली है, कौन अकली है, कहीं Nick Fury भी तो X-Skrull ना हो जाए या फिर तुम भी तो X-Skrull नहीं हो comment सब में opinions मुझे ज़रू बताना और यहीं सब बातों के साथ-साथ इन दो mature Marvel content से तुम के expectation रखके चल रहे हो भी बताना मैं इसे पढ़ना बहुत ही पसंद करूँगा क्योंकि भाई, अब लग रहा है कि हाँ कोई रचा आने वाला है तुम अपने opinions मुझे ज़रूर बताना और यहीं सारी बातों के साथ-साथ मैंने ब्रमास मुवी का review भी किया हुआ है जो कि आप मेरे इस वाली वीडियो पे ज़रूर चकाट करना तुम इस सारी information मिल जाएगी और तब तक के लिए देखते रहेए बीजे एक्स्प्लेंग